बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये देखें, आज हमने बनाई है आलू मटर और गाजर की तहारी। ये बहुत मज़े की बनती है। चावल तो हम हर तरह के खाते हैं, लेकिन जब आप ये बनाकर खाएंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा खाकर। और इसको बनाने में कोई टाइम नहीं लगता है। चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू मटर गाजर की तहारी बनाने के लिए मैंने हाफ कप ऑयल का लिया है। अब मैंने इसमें ये एक छोटी प्याज ली है। प्याज को हमने फ्राई करना है। ये देखें, प्याज हमारी ब्राउन हो गई है। अब हमने इसमें ये साबुत गरम मसाला है मेरे पास, एक टीस्पून ज़ीरा, दो स्टिक दालचीनी की दो से तीन और तीन से चार लौंग है, एक बड़ी इलायची है, दो बादियान है और दस पंद्रह काली मिर्चें हैं साबुत। इसको ऐड करना है इसमें। अब ये मेरे पास अदरक लहसुन का पेस्ट है, एक टेबल स्पून मैंने भर के लिया है, वो इसमें ऐड करना है। लहसुन अदरक को भी हमने फ्राई कर लिया है। ये मेरे पास एक पाव एक पाव आलू है, वो इसमें ऐड करना है। आलू को हमने फ्राई करना है। ये देखें, आलू हमारे फ्राई होना शुरू हो गए हैं। ये मैंने एक पाव गाजर ली थी, इसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कटिंग कर लिया था, ये भी इसमें ऐड करूँगी। गाजर को भी हमने एक से दो मिनट फ्राई करना है आलू के साथ। आलू और गाजर को मैंने फ्राई कर लिया था। अब ये मेरे पास एक पाव मटर है, वो भी इसमें ऐड करना है। मटर को भी हमने फ्राई करना है एक से दो मिनट। आलू, मटर और गाजर को हमने फ्राई कर लिया है। ये मैंने दो टमाटर लिए थे दरमियाने साइज़ के, इनको मैंने बारीक काट लिया था। अगर बड़ा हो तो आप एक ले लें, मेरे पास छोटे थे तो मैंने दो लिए हैं। टमाटर को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ये मेरे पास हरी मिर्चें हैं, तीन से चार को मैंने कटिंग कर लिया था और तीन चार मैंने साबुत डालनी है। मैंने इसमें अदरक का पेस्ट भी ऐड किया था। अब मैंने ये लंबाई में कटा हुआ अदरक लिया है, वो भी ऐड करूँगी इसमें। हमने इसका पेस्ट भी डालना है अदरक का और कटिंग करके भी डालना है।
अब हमने इसमें ये एक टेबल स्पून मैंने हल्दी का लिया है, वो ऐड करना है। एक टेबल स्पून मैंने कुटी हुई लाल मिर्च का लिया है, वो ऐड करना है। हमने इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करनी है, पिसी हुई नहीं डालनी। नमक हस्बे जायका। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करना है। अब मैंने ये हाफ गिलास इसमें पानी का ऐड करना है। अब हमने इसको ढक कर पकाना है मीडियम फ्लेम पर पाँच से दस मिनट तक, ताकि हमारे आलू, मटर और गाजर जो है वो गल जाए। दिखाते हैं आपको दस मिनट बाद। ये देखें, दस मिनट के बाद पानी खुश्क हो गया है और ऑयल ऊपर आ गया है। अब हमने इसको भून लेना है। हमने इसको दो से तीन मिनट भून लेना है। टमाटर भी अच्छी तरह इसमें मिक्स हो गए। ये देखिए मसाला हमने इसको भून लिया है अच्छे से। अब हमने इसमें चावल ऐड करना है। ये मैंने आधा किलो चावल लिए हैं कच्ची बासमती के। इसको मैंने आधा घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। अब हमने इसको ऐड करना है। ये चावल हमने ऐड कर दिए हैं। अच्छे से मिक्स कर लें चावल को। अब यहाँ मैंने नमक देखना है। अब मैंने नमक चेक करना है। अगर मुझे नमक कम लगेगा तो अब इसमें और ऐड करूँगी। मुझे इसमें नमक थोड़ा कम लगा था तो मैं इसमें हाफ़ टी स्पून नमक का और ऐड करूँगी। अच्छे से मिक्स करूँगी। अब हमने इसको ढक देना है बॉयल आने तक। दिखाते हैं आपको दो मिनट बाद। ये देखें, चावलों का पानी तकरीबन काफ़ी खुश्क हो गया है। अब हमने यहाँ पर इसको लो फ्लेम पर दम लगाना है दस मिनट का। हमने फ्लेम को लो कर देना है। अब हमने इसको दस मिनट का दम लगाना है। दिखाते हैं आपको दस मिनट बाद। ये देखें, दस मिनट के बाद चावल हमारे अच्छे से दम आ गए हैं और इसका कलर देखें कितना खूबसूरत आया है हल्दी का। चलें मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखें हमारे राइस बन के तैयार हो गए हैं। ये बहुत मज़े के बनते हैं। आप इसको एक दफ़ा बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और साथ ही मैंने ये देखें रायता बनाया है प्याज का, प्याज, टमाटर और खीरे का और बंद गोभी का मैंने रायता बनाया है और साथ ही मैंने ये चटनी बनाई थी हरे धनिए की, हरी मिर्च की और पुदीने की। अगर आपको मेरी चावल की रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।